ब्रॉडवे तहाडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडा नमस्कार दोस्तों मैं मर्शीद ब्रॉडवे इमिकेशन सर्विसी से लगातार कोशिश इस चैनल के जरीए UK study visa, tie 2 visa को लेके हर latest important update आप से शेर करते हैं So UK के अंदर जो nurses हैं दोस्तों उनको लेके बहुत जादा shortage है और इस समय NHS direct recruit कर रहा है अजनसी के तुरू मतलब NHS क्या है? NHS National Health Services UK की है जिनके अंदर इस staff की बहुत जादा shortage है तो उनकी बहुत सारी agencies जो हैं internationalist लोगों को recruit कर रही है NHS में काम करने के लिए, care work में भी और direct nursing में भी तो सबसे पहली requirement इनकी क्या है कि आप nurse होने चाहिए आप BSC nursing भी हो सकते हैं, आप GNM भी हो सकते हैं और आप इसके अंदर direct jobs पे जा सकते हैं यहां पर आपको बहुत हाई पे जाब मिलेंगी नर्सिस के अंदर तकरीबन तकरीबन जो BSC nursing हैं उनको तकरीबन 30 लाग तक का package मिलेगा और जो normal है, GNM हैं उनको तकरीबन 24 लाग या 22 लाग के आसपास का job package मिलेगा साथ में बकैदा job रहेगी ऐसा नहीं है, जैसा आप fake work permit वालों के पास जाते हो जोब का कोई promise नहीं होता, इसके अंदर है इसके लावा आपके पास UK V.I.i.ilets होना चाहिए कम से कम 5.5 बैंड या 5 इच हों ताकि कोई interviews आए तो वो आप clear कर सकें जिन्होंने B.S.C. nursing किये उन्हें बड़ा benefit होगा long term में क्योंकि वो वहाँ पर जाकर अपने कुछ exams clear करने के बाद rather than working in care work वो सीधा nursing में काम कर सकेंगे लेकिन उसके लिए उनको local exam वहाँ पर clear करने पड़ेंगे अपनी job के साथ साथ, तो ये benefits जो है nurses ले सकती है और nurses के लिए इस समें एक बड़ा मौका है because UK ही एक ऐसी country है जहां पर nurses सबसे कम आईलेट स्कोर के साथ जा सकती है जो की 5 band है बाकि किसी भी country में जब nurses को जाना होता है उनकी problem यही होती है कि उनको आईलेट स्कोर बड़ा चाहिए होता है बट यहां पर आपको बड़ा आईलेट स्कोर नहीं चाहिए सो निश्चित बे फिकर होकर apply करें और जितनी जल्दी हो सकता है अपनी applications को शुरू कर ले spouse वाले cases जरूरी है एक April से पहले-पहले embassy में जाने चाहिए उससे लेट जाएंगे तो वो spouse नहीं जा पाएंगे बट nurses अपना career बनाने के लिए लगातार जा सकती है आज के लिए इतना thank you